साथियों, कहते हैं कि न्याय होना भी नहीं, न्याय देखना भी चाहिए। साथियों, पहले सिस्टम क्या था कि राजा महाराजा हुआ करते थे और वो पार्टीज को सुन के जो है न्याय करते थे, ना कोई सिस्टम ना कोई प्रोसीजर, अपना खुद का डिस्क्रिप्शन। पर जब इस देश में संविधान आया, कानून आया, तो एक बात कह दी गई कि जो कुछ भी है वो रूल ऑफ the law है। और बेसिकली अगर हम किसी की लाइफ और लिबर्टी से खिलवाड़ कर रहे हैं या उसे लेना चाहते हैं तो हर प्रोसीजर जो हम अडॉप्ट कर रहे हैं it should be supported by law. और सबसे महत्वपूर्ण बात, process due process of law होना चाहिए और इस बात को संकल्पित भी किया गया है आर्टिकल 21 संविधान के तहत। साथियों, जब भी आप किसी क्राइम के सस्पेक्ट हैं या आपके विरुद्ध कोई क्राइम है तो पुलिस को भले ही यकीन है या नहीं है, पर संदेह भी है तो वो आपको गिरफ्तार कर सकती है अगर ऑफेंस नॉन बेलेबल है। बट ये शक्तियाँ असीमित रूप से यूज़ ना हो, जिस कारण बार बार कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा और कोर्ट को ये कहना पड़ा कि अरेस्ट की पावर होना एक अलग चीज़ है और अरेस्ट के ग्राउंड एग्जिस्ट होना एक अलग चीज़ है। यदि ग्राउंड ही एग्जिस्ट नहीं है, जस्टिफिकेशन नहीं है, ऐसा अरेस्ट ही इलीगल है। और साथियों, खासकर जब 41 ए crpc पिक्चर में आया और इसका कोई भी यूज़ नहीं लिया गया तो अल्टीमेटली अर्नेश बनाम स्टेट ऑफ बिहार में कोर्ट को यह कहना पड़ा कि प्रोविजन इंपेरेटिव है और डायरेक्शंस दिए गए और खासकर ड्यूटी इंपोज की गई मजिस्ट्रेट्स के ऊपर भी कि अगर गलत डिटेंशन है तो उस सिनेरियो में स्क्रूटनी करते हुए जो एरिंग ऑफिसर्स हैं उनके विरुद्ध कार्रवाई के आदेश दें। पर हो क्या रहा है, जो मर्जी हो रही है आयोग की वो कर रहा है। साथियों, एक भेदभाव सा हो गया, ऐसा लगता है कि सही रूप में न्याय की संकल्पना ये लोग नहीं करवाना चाहते हैं। ये लोग करते क्या हैं कि जिसको लगता है लाभ देना चाहिए उसको तो लाभ दे रहे हैं और जिसको लगता है लाभ नहीं देना चाहिए उसको लाभ बिल्कुल नहीं दे रहे हैं। और खासकर जब ये मैटर कोर्ट तक पहुंचते हैं तो कुछ ऐसे मजिस्ट्रेट्स भी हैं, जज भी हैं जो प्रॉपर स्क्रूटनी नहीं कर पाते हैं और अल्टीमेटली जिसका खामियाजा मुलजिम को भुगतना पड़ता है। साथियों, मैं एक बात ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरी एक एक बात का हवाला जो मैं अब दूंगा वो सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस के अनुरूप है, उसके अनुसरण में, क्योंकि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सेशंस जज जिसको बेल से डील आउट करते हुए संबंधित प्रिंसिपल को फॉलो करना चाहिए था उसने प्रिंसिपल्स तक फॉलो नहीं करे, जिसका खामियाजा जो है मुलजिम को भुगतना पड़ा। और अल्टीमेटली ये रिकमेंडेशंस दिए गए कि संबंधित सेशंस जज को ट्रेनिंग के लिए भेजा जाए। मामला क्या है इसको हम समझेंगे। और साथियों, टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके राइट से जुड़ा हुआ है। साथियों, जो भी बात अब मैं यहाँ से करूँगा वो सारी की सारी बातें बेस्ड हैं जजमेंट्स के ऊपर। तो साथियों, टॉपिक इंपॉर्टेंट है, शांति से बैठ के मेरी बात सुनिएगा। लाखों रुपए की बात है, कोई आपको नहीं बताने वाला है, बट सब कुछ इंपॉर्टेंट है, आपके राइट्स को इन्फोर्स करने वाला है। तो साथियों, शुरू करता हूं आज का प्रेजेंटेशन। साथियों, एक रिसेंट जो है जजमेंट है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें यह स्पष्ट है कि Supreme Court directs to send session जज for training as he was not following judgments on bail. सबसे इंपॉर्टेंट प्रहार है कि सेशन जज या ट्रायल कोर्ट का जो जज है ये बेल के प्रिंसिपल्स को या जजमेंट को फॉलो करने में कोई रुचि नहीं दिखा रहा है। And that's why it is advised कि इनको ट्रेनिंग की जो है आवश्यकता है कि is not following judgments on the bail.
साथियों, कोर्ट ने क्या स्पेसिफिक किया कि वाइल कंसिडरिंग, कंसिडर करते हुए compliance of its decision in Satendra Kumar versus CBI, the Supreme Court on Tuesday from illustrative case mentioned by the amicus curiae Siddharth Luthra identified a जज of sessions court in Lucknow who the bench felt that should be sent to Judicial Academy for upgradation of his skill. It asked the Allahabad High Court to do the needful with respect to the concerned judicial officer. तो कुल मिला के जब ये मामले की सुनवाई थी तो कोर्ट ने ये देखा कि जो कंसर्न सेशन जज साहब हैं लखनऊ में, जो बेल को लेकर प्रिंसिपल है उसको फॉलो ही नहीं कर रहे हैं, जिसका रिकमेंडेशन दी गई कि इनको अप्रोप्रिएट ट्रेनिंग पे जो है भेजा जाए और इसके लिए जो संबंधित इलाहाबाद हाई कोर्ट है उसको भी निर्देश जो है जारी किए गए। सबसे इंपॉर्टेंट लीगल फैक्ट है अभी तक का, क्योंकि अक्सर ऐसा होता ही नहीं है, क्योंकि ऐसा बिलीव जज को है, मजिस्ट्रेट को है कि is totally immune from judicial protection act. But अगर मामले की स्क्रूटनी अगर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ने कर दी और अगर कंसर्न मजिस्ट्रेट या जज गलती पर है तो वहां पर इस तरह के जजमेंट्स भी जो है देखने को मिलते हैं। और यह भी लिखा जाता है कि कंसर्न जज ने जो है गलती करी है या उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए, पर ऐसा भी देखने को रिसेंटली मिला है वो चूंकि जजमेंट्स को जो है फॉलो नहीं कर रहे हैं, गाइडलाइंस को जो है फॉलो नहीं कर रहे हैं, जिस कारण उनको जो है जुडिशियल अकेडमी भेजा जाए। तो साथियों, एक बड़ा प्रहार है, एक बड़ा जजमेंट, कम से कम सुप्रीम कोर्ट आपके राइट्स को बचाने के लिए लगा हुआ है, जद्दोजहद कर रहा है। वो ये चाहता है कि जो अधिकार कानून में आपको हैं, संविधान में आपको हैं, वो अधिकार प्रोटेक्ट हों और प्रॉपरली जो है इन्फोर्स हों। साथियों, कोर्ट ने क्या स्पेसिफिक किया, certainly the learned judge concerned meets the parameter for upgradation of his skill in a judicial academy. Needful be done by the High Court. कुल मिला के उनकी स्किल जो है अपग्रेड होंगी और हाई कोर्ट इस विषय में गंभीरता से वर्क करे, ऐसे भी अपेक्षा जो है उनसे की गई है। On the last date of hearing, nothing that even after 10 months of judgment being passed, the district judiciary is not complying with direction issued in Satendra Kumar versus CBI. तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का कहना यह है कि जजमेंट पास होने के 10 महीने बाद भी जो लोअर जुडिशरी है वो किसी भी रूप में नियम कायदे कानून को फॉलो करने में कोई भी रुचि नहीं दिखा रही है। खासकर एक इंपॉर्टेंट निर्णय जो कि सतेंद्र कुमार वर्सेस सीबीआई के मामले में पारित किया गया, जो कि 2022 लाइव law एससी पेज 577 पे पब्लिश भी हुआ है, wherein it is laid down elaborate guidelines regarding arrest and bail, जिसमें elaborate guidelines है बेल की और अरेस्ट की। Apex court stated that, apex court ने क्या स्टेट किया कि if magistrate are passing order in derogation of the law, कि अगर मजिस्ट्रेट जो है कोई निर्णय पारित कर रहे हैं जो law के अगेंस्ट है, जो कि लेड डाउन किया गया है इस जजमेंट के अंदर, they may be required to be sent to judicial academics for upgradation of their skill. तो उन्हें जुडिशियल अकेडमी भेज देना चाहिए ताकि वो अपनी स्किल्स जो है इंप्रूव कर सकें। The high court having supervision over district judiciary was also advised to ensure that the law laid down by Supreme Court is followed. और ये भी अपेक्षा हाई कोर्ट से की गई है कि जो law लेड डाउन किया है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, वो किसी भी रूप में फॉलो कराया जाए, क्योंकि हाई कोर्ट जो है कोर्ट ऑफ सुपरविजन है और जिस संबंध में आर्टिकल 227 संविधान में शक्तियां उन्हें प्राप्त हैं। तो कुल मिला के ये अपेक्षा उन्होंने करी है हाई कोर्ट से भी, डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से भी, कि जो निर्णय हम लोग पारित करते हैं मजाक नहीं है, आपको फॉलो करना होगा, नहीं करते हैं देन तैयार रहिए to be the part of judicial academy, जहां आप अपनी नॉलेज को, अपनी स्किल को जो है अपग्रेड कर सकें। The court also observed in the March 21 order that large number of illegal custody order are coming from Uttar Pradesh. उनका यह भी कहना है कि लार्ज नंबर जो है इलीगल कस्टडीज का ये हमें दिखाई देता है उत्तर प्रदेश की जुडिशरी से। In short the intervention of Allahabad High Court, जिस कारण इंटरवेंशन जो है रिक्वायर्ड है इलाहाबाद हाई कोर्ट का, ये भी उन्होंने अपने फैसले में स्पष्ट किया। In that judgment the High Court has laid down the guidelines on the aspect of grant of bail to the accused who are not arrested during investigation and charge sheet has been filed. तो कुल मिला के कोर्ट ने उस निर्णय में ये बात लिखी थी कि यदि किसी मुलजिम को जो है अरेस्ट नहीं किया गया है during the course of investigation और उस मामले में चार्जशीट फाइल हो गई है, हो चुकी है, तो उस सिनेरियो में उसकी बेल को डील आउट कैसे करना है, ये इलेबोरेट प्रिंसिपल्स जो हैं लेट डाउन किए। साथियों, यहाँ पर कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद भी और इवन लास्ट डेट की हियरिंग के बावजूद भी जो मजिस्ट्रेट है लगातार ऑर्डर पास कर रहे हैं, which is in breach of the order of Supreme Court. सबसे इंपॉर्टेंट बात है, the bench noted that session जज Lucknow has rejected anticipatory bail application wherein it was argued before the court that the applicant were not arrested. सबसे इंपॉर्टेंट है कि सबसे महत्वपूर्ण तर्क रखा गया कि इनको जो है अरेस्ट नहीं किया गया during the course of investigation. साथियों, कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि लखनऊ के सेशन जज ने anticipatory bail को खारिज कर दिया, जिसमें आर्ग्यूमेंट था, तर्क था। ये आपको मैं इसलिए क्यों बोलता हूँ साथियों कि आप जो आर्ग्यूमेंट करते हो वर्बल करते हो, एक हैबिट बनाओ, हर एक आर्गूमेंट को बेल में लिखा करो, क्योंकि जब कोई बेल कोर्ट तय करता है और कोर्ट जो है आपके आर्गूमेंट को नहीं लिखता है, तो आप अगर हाई कोर्ट जाके बात कहोगे कि हमारे आर्गूमेंट नहीं सुनेंगे तो कोई नहीं सुनने वाला आपको। अगर वो लिखित में है तो it will be in evidence, और जब उसकी सर्टिफाइड कॉपी कोर्ट के सामने होगी या हाई कोर्ट के सामने होगी then it is very much beneficial for you. Clear है? तो साथियों, आर्ग्यूमेंट क्या था कि दे वर not arrested, but ये आर्ग्यूमेंट लिखित में था और चार्जशीट जो है फाइल हो चुकी है, और कोर्ट ने बड़ा ही गंभीर व्यू लिया while rejecting the anticipatory bail application. साथियों, बेंच ने कंसर्न जज के इस व्यू को बड़े गंभीरता से लिया, जिसको अपनाते हुए उन्होंने anticipatory bail को रिजेक्ट कर दिया। उनका कहना है कि since ample safeguards in the situation are already given to the accused, therefore no ground exist for anticipatory bail, कि ऑलरेडी हमने सेफगार्ड्स दे चुके हैं, जिस कारण कोई भी ग्राउंड जो है अब नहीं बचते हैं एंटिसिपेटरी के। और साथियों, कोर्ट ने यह स्पष्ट कर दिया, खासकर बेल के ऑर्डर को लेकर, चाहे एंटिसिपेटरी हो चाहे बेल का ऑर्डर हो, रेगुलर बेल का खासकर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Anticipatory bail after all is one of the species of bail, क्योंकि anticipatory bail भी स्पीसीज ऑफ बेल है। तो साथियों, कोर्ट ने यह भी ऑब्जर्व किया कि ये एक सिंगल इंसिडेंट नहीं है, एक इंसिडेंट और भी है कि जहां पर सीबीआई कोर्ट जो गाजियाबाद में उसने नॉन कंप्लायंस करा और कोर्ट ने इलाहाबाद हाईकोर्ट को कहा कि इस मैटर को जो है आप सीरियसली देखो, seriously low. The bench asked the counsel appearing on the behalf of Allahabad High Court regarding the steps taken to ensure that its judgment in the case referenced above has to be complied with. तो कोर्ट ने डायरेक्शन दिए हैं इलाहाबाद हाईकोर्ट के काउंसिल को कि जो भी हमने डायरेक्शन दिए हैं कंसर्न केस में उसे कंप्लाई विद किया जाए। यहाँ पर साथियों काउंसिल ने यह स्पष्ट किया कि डायरेक्शन जो है जारी किए जा चुके हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को और जजेस को कि जो भी निर्णय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के हैं, खासकर वर्तमान निर्णय, उसकी ड्यू कंप्लायंस जो है की जाए। ही शॉर्ट अ वीक टाइम, उन्होंने एक सम, एक हफ्ते का समय लिया to file the affidavit in this regard. क्योंकि आप एक बात समझो कि जो सुप्रीम कोर्ट है ये वर्क करता है केवल आपके एफिडेविट्स के ऊपर, वहाँ पर एविडेंस नहीं होती है। तो कुल मिला के उन्होंने एक हफ्ते का समय लिया इस बात को अश्योर करने के लिए कि मैं इस बात का एफिडेविट भी ऑनरेबल कोर्ट में जो है फाइल करूंगा। यहाँ पर कोर्ट ने जो है इंपॉर्टेंट फैक्ट लिया रिकॉर्ड पे कि affidavit was not file on time, कि एफिडेविट यहाँ पर टाइम पे फाइल नहीं होते हैं। In this regard the जज said the only way is to keep calling registrar. Is this the way the registry of the High Court should conduct? You have a problem, you are not even willing to point out to us in time how you have tackled the problem. तो ये जो रवैया था, इस रवैये को लेकर गंभीर टिप्पणी भी जो है यहाँ पर की गई है। साथियों एक बात सुप्रीम कोर्ट ने यह भी स्पष्ट की है कि आप ट्रायल कोर्ट से ऐसे रिक्वेस्ट कर रहे हो कि जैसे हम उनसे मनवार कर रहे हैं, क्या यही एक लेवल है सुपरविजन का? साथियों यहाँ पर काउंसिल ने जो है सबमिट किया कि डायरेक्शंस जो है इशूड किए जा चुके हैं लोअर जुडिशरी को। साथियों यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने यह भी पूछा कि have you found any magistrate, क्या आपने ऐसा कोई मजिस्ट्रेट देखा है कि जो एज अ मैटर ऑफ रूटीन हमारी गाइडलाइंस को जो है फॉलो नहीं कर रहा है, और have you sent anybody for further training to academy, या आपने किसी को ऐसा पाए जाने पर किसी ट्रेनिंग के लिए भेजा है? I would like to know, ये मैं जानना चाहता हूँ। The counsel indicated that he would file an affidavit. Counsel ने कहा कि मैं एक एफिडेविट जो है फाइल करूंगा in case there is non compliance, की जो जो नॉन कंप्लायंसेज है उसके संबंध में एक एफिडेविट जो है दिया जाएगा। In view of the same the bench pass the following order. The registrar Allahabad High Court has not filed an affidavit and it is now stated before us that it would be filed. कि एफिडेविट जो है फाइल नहीं हुआ है, पर यह विश्वास दिलाया गया कि ये फाइल किया जाएगा। We find this completely unacceptable, ये चलेगा नहीं, it is totally unacceptable. A date is fixed and considerable time is spent in this matter to ensure that the law is followed. कि एक रीजनेबल डेट भी फिक्स हो गई, रीजनेबल टाइम भी आपने जो है ज़ाया कर दिया, ये अश्योर करने के लिए कि law की पालना हुई है या नहीं हुई है। The least we expect is that the affidavit will be filed with the copies to amicus so that he can help us. कि यहाँ पर आप अश्योर करें कि आप एफिडेविट जो है फाइल करेंगे और उसकी कॉपीज जो है देंगे कंसर्न एमिकस क्यूरी को ताकि वो हमारी हेल्प कर सके। We call up the High Court to file an affidavit within 4 weeks, कि 4 हफ्ते में जो है आप फाइल कीजिए अपने affidavit, setting out the step, जो स्टेप आपने लिए हैं, and whether it has been identified if some judicial officer is still frequently passing order not in complying with the judgment and whether any of this officer have been sent to Judicial Academy for further upgradation of their skill. On the last date of hearing, the Additional Solicitor General, Mr. S.V. Raju, has submitted that it is the bounden duty of the public prosecutor to bring the notice of the court the correct position of law. He assured the bench that he would ask the CBI to issue direction to the public prosecutors in this respect. However, considering the prosecution agency is yet to file an affidavit, the bench On Tuesday directed it to do so within a period of 4 weeks or else the concerned person from the prosecution agency is directed to remain present in the court on the next date of hearing. Should remain present in the court. तो कुल मिला के कोर्ट बड़ी गंभीर है और कोर्ट ने स्पेसिफिक कर दिया कि भले ही प्रोसिक्यूशन हो भले ही कोर्ट हो, जो भी नॉन कंप्लायंस करेगा उन्हें परिणाम भुगतने होंगे। और खासकर जो नॉन कंप्लायंस कर रहे हैं जुडिशियल सर्विसेज में होते हुए, उस सिनेरियो में उन्हें जुडिशियल अकेडमी भेजा जाए ताकि वो प्रॉपर ट्रेनिंग लेकर अपना एक प्रॉपर फंक्शन जो है डिस्चार्ज कर सकें। साथियों, कुल मिला के हम एक बात कह सकते हैं कि बड़ा जजमेंट है, एक बड़ा अटैक है। तो आप भले ही यूपी के हैं, चाहे राजस्थान के हैं, चाहे आप हरियाणा के हैं, चाहे आप तमिलनाडु के हैं, अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में या आपके राज्य में बेल को लेकर कोई भी इस तरह की कंप्लायंसेस नहीं हो रही है, जानबूझकर लिबर्टी को कर्टेल किया जा रहा है और फोर्टी वन को कंप्लाई विथ नहीं किया जा रहा है, तो आप ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का निर्णय जो मैंने आपको बताया उसको पढ़ें और जो गाइडलाइंस बेल को लेकर हैं, कंसर्न मजिस्ट्रेट को ये जोर दें कि उन्हें फॉलोअप करते हुए आपको बेल पर रिलीज करें। अगर वो नहीं करते हैं तो in that scenario it would be a ground of non compliance. तो अगर आप कार्रवाई करते हैं तो आपके लिखी सारी बातें, आपके रेस किए गए सारे argument could be a basis to take an adverse action against that जज और मजिस्ट्रेट। तो घबराएं नहीं, अपने राइट्स को इन्फोर्स करें, डेफिनेटली हमें समाधान जो है मिलेगा। कानून है, हमें कोई बताता ही नहीं है। अगर मैं कहूँगा कार्रवाई करनी है तो अधिकांश लोग पीछे भाग जाएंगे। साथियों, घबराओगे ना तो आपका ही शोषण होगा। और जब सुप्रीम कोर्ट खुद चाहती है कि law फॉलो हो, law कंप्लाई विथ हो, तो फिर डर किस बात का? हमें बढ़ना होगा, उन तक बात पहुंचानी होगी, तो निश्चित तौर पर law का एनफोर्समेंट भी होगा। तो साथियों, law जब बन रहा है तो ये बाइंडिंग भी है as per article 141 of the Indian constitution. जब कानून है तो कंप्लायंस भी होनी चाहिए। तो साथियों, घबराएं नहीं, लड़ें, अपने राइट्स को इन्फोर्स करें। साथियों, निश्चित तौर पर हम सफल होंगे ही होंगे। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।